Hi everyone, welcome back to my channel. और ये देखिए आप, सुबह का टाइम है और कितनी ज़्यादा धूप निकली है। और मेरे बच्चे जा रहे हैं स्कूल, क्योंकि अभी भी बच्चों के रमज़ान में भी स्कूल चल रहे हैं, ओपन है, अभी क्लोज़ नहीं हुए हैं। तो यहाँ अभी हम लोग बच्चों के बस का वेट कर रहे हैं। और लास्ट वीडियो में हमने डाइनिंग टेबल के लिए सर्च किया था, आइकिया गए, होम सेंटर गए और होम बॉक्स, होम वर्क। तो फाइनली हम लोगों ने होम बॉक्स से ये डाइनिंग टेबल ले लिया है। तो चेयर्स वगैरह काफ़ी अच्छी है, कंफर्टेबल है और इसकी लेंथ टेबल की और चौड़ाई वगैरह सब कुछ सही है। तो अभी जस्ट ये आया है तो इसलिए कवर वगैरह भी मेरा बेटा हटा रहा है। तो काफ़ी अच्छा है और इसमें 6 चेयर्स है और ये हमें 800 में मिला है। और इसकी जो चेयर्स के जो है ये लेदर की है और काफ़ी कंफर्टेबल है बैठने में। तो हम लोगों ने ये फाइनली ले लिया है और बच्चे इस पे बैठना स्टार्ट भी कर दिए हैं। बच्चे जो है एक्साइटेड थे कि चलो इस पे बैठ के हम लिखेंगे। खैर वो अपने स्टडी टेबल पे लिख रहे थे, तो जैसे ही उन्होंने डाइनिंग टेबल देखा तो वो यहाँ आके राइटिंग करने लगे, होमवर्क करने लगे अपना। तो अब मैं आ गई हूँ किचन में और इफ्तार की तैयारी करने लगी हूँ। तो यहाँ मैं आलू की जो है Aloo chaap बना रही हूँ। तो इसमें मैंने बेसन लिया है, बेसन को मैंने हल्का सा पानी डाल के थोड़ा सा घोल लिया है और कॉर्नफ्लोर डाल लिया है और हल्दी और थोड़ा सा नमक। तो और इसमें मैं ब्लैक पेपर डाल रही हूँ और रेड चिली पाउडर भी डालूँगी इसमें। और इसमें कोई ख़ास स्पाइसेस नहीं जाएंगे, लेकिन ये पोटैटो के जो थिन स्लाइसेस होते हैं उसके साथ ये जब फ्राई होते हैं तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं और आप लोग भी बनाते ही होंगे। ये बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है। तो ये मैं बना रही हूँ और थोड़ा थोड़ा पानी करके इसमें मैं ऐड कर रही हूँ। और ये बहुत ही थिक नहीं होगा, इसका जो है बेसन जो है थोड़ा सा थिन ही होगा। बस एक लेयर लगानी होती है ये पोटैटोज़ के स्लाइस पे। तो ये देख रहे हैं आप, ऐसे कटा है और इसमें मैं सब ऐड करके मिक्स करके रख दूंगी। और फिर जब फ्राई करना होगा तो फिर मैं वन बाय वन एक एक जो है फ्राई करूंगी।
तो ये मिक्सचर रेडी हो गया है और मैं इसे साइड में रख देती हूँ। और आज ही मैंने Palak pakore भी रेडी किए हैं। तो ये देखिए पालक के मिक्सचर भी मैंने बना के रेडी किया है और थोड़ी देर में मैं इसे फ्राई करूँगी। और बहुत ही क्रिस्पी क्रंची से ये पोटैटोज़ और पालक के पकौड़े रेडी हो जाते हैं। और मैं ये चना पे हम लोग ब्लैक चना मोस्टली खाते हैं, एक दिन मटर और एक दिन ब्लैक चना। तो उसके ब्लैक चने पे हम लोग दाल को थोड़ा सा सोक कर लेते हैं, फिर उसे वॉश करके फिर हम लोग इस पे प्याज, धनिया, मिर्च, नींबू और नमक डाल के हम लोग उस पे चने पे खाते हैं। तो काफ़ी टेस्टी होता है, डिलीशियस होता है। तो इस पे जितनी भी प्याज डली रहे उतना अच्छा लगता है। तो इसमें मैंने दाल, प्याज, लेमन और हरी मिर्च डाली है और अभी मैं कोरिएंडर लीव्स भी इसमें ऐड कर दूंगी। ये मैंने इसमें धनिया की पत्ती भी ऐड कर दी है और ये भी मेरा रेडी हो गया है चने पे डालने के लिए। और जो मैंने ये चिकन रोल और समोसे बनाए थे वो भी मैंने फ्रिज से बाहर निकाल लिया है और अब मैं इसमें से भी कुछ निकाल के फ्राई करूँगी। रमज़ान में ज़्यादातर फ्राई आइटम हो जाते हैं और बच्चों को भी अच्छे लगते हैं, हबी को भी अच्छे लगते हैं फ्राई आइटम। रमज़ान में पकौड़े और चिकन रोल, समोसे, तो ये सारी चीज़ें अच्छी लगती हैं रमज़ान में। फिर उसके बाद तो कभी कभार खाने को मिलता है क्योंकि आदत नहीं होती। और ये सारे रेडी हैं और मैं सबको वन बाय वन फ्राई करूँगी। मैंने इसमें Aloo ke chips डाले हैं बेसन लगा के और अब मैं Palak pakore भी फ्राई कर रही हूँ। और चने भी मेरे रेडी हो गए हैं और सब कुछ मैं यहाँ पे टेबल पे लगा दी हूँ, डाइनिंग टेबल पे। और खरबूजा, फ्रूट चाट, शरबत, ये सारी चीज़ें हैं। और अभी रोल्स वगैरह भी फ्राई हो रहे हैं। और ये नेक्स्ट डे है, यानी कि फ्राइडे, और फ्राइडे में हम लोगों की कहीं पार्टी है, तो पूर्वांचल एसोसिएशन की पार्टी है, तो हम लोग वहीं जा रहे हैं। ये पार्टी होटल में ऑर्गेनाइज़ की गई है। और ये मौसम देख सकते हैं, मैं बादल को दिखा रही हूँ। बादल काफ़ी घने बादल हैं आसमान पे और धूप भी निकली हुई है, तो कुछ अजीब सा मौसम है। आप देख सकते हैं बादल बहुत ज़्यादा घने हैं। तो बस अब हम लोग जा रहे हैं होटल की तरफ और वहाँ पे पार्टी है, तो पार्टी हम लोग एंजॉय करेंगे। तो हम लोग आ गए हैं होटल में और ये अभी हम लोग सेकंड गेस्ट थे और अभी लोग आना बाकी थे, बाद में लोग आए हैं, हम लोग पहले पहुंच गए थे।
और ये काबुली चने के चाट हैं और समोसे हैं, फ्रूट चाट, पकौड़ी, चटनी और रेड टोमेटो की चटनी भी है साथ में। फिर उसके बाद हम लोगों ने डिनर भी किया। तो यहाँ इफ्तार की पार्टी भी थी और डिनर की भी थी। तो काफ़ी रश हो गया है, आप देख सकते हैं। और इफ्तार के टाइम तक भी लोग आते रहे, लेकिन हम लोग राइट टाइम पे पहुंच गए थे और काफ़ी अच्छा लगा। बस यहीं तक मेरा था छोटा सा व्लॉग। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़।